नमस्कार मित्रों, आपको BHARTIYA JANTA PARTY के माननीय राष्ट्रीय प्रवक्ता डॉक्टर Sambit Patra जी संबोधित करेंगे। मेरा सादर अनुरोध है माननीय पात्रा जी से कि आपको संबोधित करें।
धन्यवाद संजय जी। सभी पत्रकार बंधुओं को नमस्कार व धन्यवाद। बंधुगण, आज का मुख्य विषय जो है वो बहुत गंभीर है और तीन राज्यों को लेकर है। बंगाल में जिस प्रकार से आज पुनः एक हत्या हुई है भाजपा के कार्यकर्ता की, और अब तक लगभग 115 BHARTIYA JANTA PARTY से जुड़े नेता व कार्यकर्ताओं की हत्या हुई है, एक विषय यह है। दूसरा विषय, जिस प्रकार बिहार में RJD से जुड़े एससी मोर्चा के महासचिव रहे एक दलित नेता की हत्या होती है और जो RJD के मुख्य नेता हैं उन पर एफआईआर हुआ है, वह एक विषय है। तीसरा एक गंभीर मामला राजस्थान को लेकर है, जहां रेप के मामले आए दिन जिस प्रकार से देश के सामने आ रहे हैं वह न केवल दुखद है अपितु चिंताजनक है। और इस सब में विपक्ष की भूमिका किस प्रकार चयनात्मक अर्थात सिलेक्टिव है, इसका भी उजागर आज हम इस Press conference के माध्यम से करेंगे। Let me first go to Bengal. पहले हम बंगाल की ओर चलते हैं। एक जमाना था जहां बड़े स्पष्ट रूप से कहा गया था, what Bengal thinks today India thinks tomorrow. Bengal एक गढ़ था बुद्धिजीवियों का, संस्कार का, संस्कृति का। मगर जिस प्रकार से पहले लेफ्ट और अब तृणमूल ने पूरी तरह से वहां राजनीतिक मर्डर्स को एक न्यू नॉर्मल बनाया है, राजनीतिक हत्याओं को वहां न्यू नॉर्मल बनाया है, यह अपने आप में घृणा के राजनीति को आगे बढ़ाता है। आप सभी जानते हैं कल 4 अक्टूबर को जिस प्रकार 24 नॉर्थ परगना, 24 नॉर्थ परगना में BHARTIYA JANTA PARTY के काउंसलर और BHARTIYA JANTA PARTY के नेता Manish Shukla की हत्या हुई है, यह अपने आप में बहुत ही निंदनीय और बहुत ही चिंता का विषय है। Manish Shukla जी भाजपा के काउंसलर थे, टीटागढ़ म्युनिसिपैलिटी के पार्टी ऑफिस के सामने, और सबसे बड़ा विषय है हावड़ा से वो मीटिंग करके आ रहे थे तो नकाबपोश लोगों ने, जो अपने चेहरे को जिन्होंने ढका हुआ था, नकाबपोश लोगों ने बंदूक निकालकर टीटागढ़ के पुलिस स्टेशन के सामने गोली मार करके Manish Shukla की हत्या कर दी है। He was murdered, Manish Shukla was murdered in the presence of all, in front of the police station. इससे दुखद विषय नहीं हो सकता है। कानून के देउड़ी पर कानून दम तोड़ दे, इसका एक जीता जागता उदाहरण Manish Shukla के हत्या की है। बंधुगण, आप सबको याद होगा, ये वही Manish Shukla जी हैं जो न केवल काउंसलर और भाजपा के एक अच्छे नेता हैं, अपितु भाजपा के अति प्रिय member of parliament Arjun Singh ji के अत्यंत निकट हैं। विगत कुछ दिनों से arjun singh जी ने भी और वीडियो जारी करके Manish Shukla ने भी यह बताया था कि उनके जीवन के खिलाफ षड्यंत्र हो रहा है, कहीं ना कहीं उनको किस प्रकार मारा जाए, उनकी हत्या किस प्रकार की जाए, ये षड्यंत्र हो रहा है। और बंधुगण, मैं आपको बताऊं और इसमें बताते हुए भी मुझे आश्चर्य हो रहा है कि पहले से ही खुलासा किया गया था कि इस षड्यंत्र में पुलिस का हाथ है। और आप देखिए, आज कैलाश विजयवर्गीय जी, जो कि वहां के हमारे प्रभारी हैं बंगाल के, उन्होंने भी वीडियो जारी करके कहा है कि commissioner of police Anuj Verma और additional commissioner of police Ajay Thakur, इनको तुरंत इनके ऊपर इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन आरंभ किया जाए, क्योंकि इनके नाम को लेकर वीडियो जारी करके मृतक ने पहले ही बताया था कि ये लोग षड्यंत्र रच रहे हैं। पुलिस की भूमिका की जांच होनी चाहिए, सीबीआई के माध्यम से जांच होनी चाहिए। बंधुगण, मैं बंगाल को लेकर यह भी कहना चाहूंगा कि कुछ दिनों से, केवल दो महीनों में आप देखिए कितनी हत्याएं हुई हैं। 30 जुलाई 24 साउथ परगना के गौतम पात्रा को मार दिया गया। 15 अगस्त को आरामबाग के सुदर्शन परमाणिक को मार दिया गया। 21 अगस्त को कॉन्टी के लियाकत साहब को मार दिया गया। 13 सितंबर को आपको याद होगा आरामबाग में गणेश रॉय को जिस प्रकार के मार, जिस प्रकार से मार करके उन्हें फांसी पे लटकाया गया, यह भी हमने देखा है। वही वैसे ही 14 सितंबर को कूच बिहार में संबारू बर्मन को मार दिया गया। 19 सितंबर को तामलुक के दीपक मंडल को मारा गया है और 5 अक्टूबर को बारकपुर के Manish Shukla, जिसके विषय में मैंने अभी बताया, उनकी हत्या हुई है। बंधुगण, 14 जुलाई को आप तमाम न्यूज मीडिया ने यह दिखाया कि देवेंद्र नाथ रॉय, जो कि BJP के एमएलए थे हेमताबाद उत्तर दिनाजपुर जिला से, उनको किस प्रकार से यह आशंका भी जताई गई लोगों द्वारा कि उनको मार करके उनके घर के सामने लटकाया गया, उसके बावजूद सीबीआई इन्वेस्टिगेशन नहीं कराना और चोरी ऊपर से सीना जोरी का माहौल बनाकर लगभग रोज एक कार्यकर्ता की हत्या करना। मैं ममता जी से पूछना चाहता हूं, क्या यही न्याय है? क्या यही बंगाल की लोकतंत्र है? जिस प्रकार से mamta banerjee दूसरे राज्यों में जाकर वहां अन्याय के विषय में बात करती है, अपने प्रतिनिधि को दूसरे राज्यों में भेजती है, मैं आज ममता जी से सवाल पूछना चाहता हूं, ममता जी, आप Manish Shukla के घर कब जाएंगे? आप अपने प्रतिनिधि मंडल, टीएमसी के प्रतिनिधि मंडल को ममता शु-, Manish Shukla जी के घर कब भेजेंगे? और मैं, क्योंकि ममता जी बंगाली अच्छी तरह से समझेंगी, तो इसलिए मैं बंगाल में भी बंगाली भाषा में उनसे कुछ पूछूंगा। পশ্চিমবঙ্গে গণতন্ত্র কোথায়? পশ্চিমবঙ্গে গণতন্ত্র কোথায়? মাননীয় মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় কি Manish Shukla র বাড়ি থেকে যাবেন? রাজ্য জুড়ে তৃণমূলের গুন্ডার হাতে আমাদের কার্যকর্তার মারা যাচ্ছেন। রাজ্যের বাইরে কিছু ঘটলে ওনাকে বা ওনার প্রতিনিধি দলকে ছুটে যেতে দেখা যায়। আমাদের ত্রিলোচন মাহাতো, দুলাল কুমার, শিশুপাল সাহিস কারুর বাড়িতে ওনাকে দেখতে পাবি যায় কে? পশ্চিমবঙ্গ মা দুর্গার আরাধ্য ভূমি। মা যেমনে ত্রিশূলে বিদ্ধ করেছিলেন মহিষাসুরকে, তেমনে পশ্চিমবঙ্গের মানুষ গণতান্ত্রিকভাবে অন্যায় ও অপশাসনের, অপশাসনের প্রতিবাদ করবে। आप सबको मैं बता दूं, रविंद्रनाथ ठाकुर, रविंद्रनाथ टैगोर, जिन सबको हम राष्ट्रकवि के रूप में जानते हैं, उन्होंने भी कहा था अपने प्रसिद्ध कृति स्वदेश रविंद्र रचना में, जागबे ततोई शक्ति जतोई हानबे तेरे माना। आप मारते जाओ और हम अपने अंदर शक्ति जागृत करते जाएंगे। रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा था, आप हमें जितना मारोगे, जितना पीड़ित करोगे, हम पे जितना आप हमें मारने, काटने और अत्याचार की प्रयास करोगे, उतना अधिक हम शक्तिशाली होके लोकतांत्रिक तरीके से आपको जवाब देंगे। बिहार से लगे हुए राज्य अंग बंग कलिंग की बात होती है तो आज अंगराज अर्थात बिहार, जो हिंदुस्तान का कोई साधारण राज्य नहीं है, हिंदुस्तान की धड़कन है बिहार। और जिस प्रकार की राजनीति बिहार में आज हम RJD में देख रहे हैं, बहुत सारे सवाल आज RJD को देना होगा। आज सुबह प्रत्येक भारतीय ने अखबारों के माध्यम से यह खबर देखा है कि किस प्रकार बिहार के जाने माने दलित नेता शक्ति कुमार मलिक, मात्र 40 वर्ष के आयु के युवा नेता, दलित नेता शक्ति कुमार मलिक को मार दिया गया, उनकी हत्या की गई। आप सभी जानते हैं वो पहले RJD में थे। RJD के एससी मोर्चा जो होता है उस मोर्चे के महासचिव थे और चंद दिनों पहले उन्हें RJD से निष्कासित किया गया। उसके पश्चात वो रानीगंज क्षेत्र से स्वतंत्र चुनाव लड़ने की प्रक्रिया में थे, ऐसा रिपोर्ट न्यूज़पेपर ने किया है। उनकी पत्नी उनकी पत्नी ने बहुत स्पष्ट रूप से यह शिकायत किया है कि यह पूरा मसला उगाई का था। यह पूरा मसला RJD के बड़े नेता पैसा मांग रहे थे, लाखों रुपए मांग रहे थे, उगाई करने की कोशिश कर रहे थे, जिसको कि दलित नेता Shakti MAlik जी ने इनकार कर दिया था। और इसमें नाम खुद तेज प्रताप और तेजस्वी जी, तेजस्वी जी जो पहले उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं और जिनके चेहरे के दम पर आज ऑपोजिशन वहां राजनीति कर रही है, और तेज प्रताप जी जो पहले मंत्री रह चुके हैं, दोनों का नाम दलित नेता की पत्नी ने स्वयं एफआईआर में दर्ज कराया है। दोनों का नाम एफआईआर में आया है। आज मैं बिहार की जनता की ओर से, भारत की जनता की ओर से तेज प्रताप जी और तेजस्वी जी से सवाल पूछता हूं। आप सामाजिक समरसता और सामाजिक न्याय की बात करते हैं, आपके अपने घर के अंदर दलित नेता जो आपके थे, जो आपके पार्टी के थे, आपने उनकी हत्या करवाई और यह पूरा विषय आप ही के पार्टी के नेता की पत्नी ने एफआईआर के रूप में दर्ज कराया है। आप आज चुप क्यों हैं? इसका जवाब कौन देगा तेजस्वी जी? इसका जवाब कौन देगा तेज प्रताप जी? कौन देगा? कौन देगा इसका जवाब कि आपने करोड़ों लाखों रुपए का इसमें घपला किया है? कौन जवाब देगा कि आपने उगाही करने की कोशिश की है? इसका जवाब आपको देना होगा। बिहार की जनता देख रही है। जमीन के बदले नौकरी और ये सारे जो घपले चल रहे हैं, ये सब बिहार की जनता देख रही है और खुद पत्नी ने शिकायत किया है। अंत में आप सब जानते हैं, आज राजस्थान में बारां में एक और रेप के विषय में न्यूज दिखाया गया है, किस प्रकार एक नाबालिग के साथ वहां रेप हुआ है। यह जघन्य अपराध हमने देखा है। इसी बारां में कुछ दिनों पहले दो नाबालिग बहनों के साथ भी रेप हुआ था और वहां के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी कह रहे थे ये तो छोटा रेप है, ये तो कोई बड़ा विषय नहीं है। छत्तीसगढ़ में भी किस प्रकार से, मैंने ये यहां पत्रकार बंधु बैठे हैं, मैंने देखा है कुछ पत्रकार बंधुओं ने इस इनसेंसिटिविटी को लेकर ट्वीट भी किया था कि छत्तीसगढ़ के एक मंत्री ने यह भी कहा कि ये रेप छोटा है, वो रेप बड़ा है। ये छोटा बड़ा रेप, ये छोटा बड़ा मर्डर, इस प्रकार की जो चयनात्मक राजनीति होती है, ये जो सिलेक्टिव राजनीति है, यह राजनीति नहीं हो सकता है। आज विपक्ष को जवाब देना होगा कि हर विषय में जो पॉलिटिकल टूरिज्म करते हैं, आखिर Manish Shukla हो चाहे Shakti MAlik हो, और जो नाबालिग बहनें हैं बारां में, उनके घर ये सारे लीडर्स कब जाएंगे न्याय मांगने के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद। कोई सवाल इसी से जुड़ा हो तो सवाल पूछे।
एक एक करके, एक एक कर फायर।
Sambit ji, even if you're saying that uh, Mamata Banerjee's TMC and the administration is to be blamed, the police over there is saying that this is A matter of investigation. Why doesn't the BJP wait for the matter to be investigated before jumping the gun? And secondly, they are also saying that, uh, you know, uh, enmity of sorts cannot be ruled out given the fact that there, there was an attempt at least thrice to attack this person called Manish Shukla.
See, there is a pattern. I mean, as far as Bengal is concerned, Bengal has literally converted itself, thanks to TMC's way of functioning, into the killing fields of BJP Karyakartas. There is a pattern which has emerged long since, and that's the reason as to why. In fact, I talked about 115 murders till now of Bhajap Karyakartas, BJP Karyakartas in Bengal. And there, if you remember, I'm showing you a booklet. This is a booklet which BJP had released with names and pictures of each one of those who had been murdered. Since the booklet was released in 2018, we had 97 odd names over here of Karyakartas. Till now, approximately 115 people have been killed. This shows that there is a pattern, number one. Number two, you cannot have two principles. In other states, when people say, when the chief ministers say, well, yes, you have to believe an investigation, the investigation is on, and SIT is on, you denounce them. But in your state, you say that no political party should, in fact, hold a press conference or raise questions just because an investigation is on. Mr. Kailash Vijayvargiya and other top leaders of BHARTIYA JANTA PARTY in Bengal have demanded a CBI probe. Will Mamata Banerjee allow a CBI probe to be held in this case is the question that we are raising.
Shailendra.
Sir, आपने सीबीआई जांच की मांग की है Manish Shukla हत्याकांड के मामले में?
मैंने कहा Press conference के दौरान में कि बंगाल के जो वरिष्ठ नेता हैं और जिसमें BHARTIYA JANTA PARTY के प्रभारी आदरणीय कैलाश विजयवर्गीय जी भी हैं, उन्होंने एक वीडियो जारी करके सीबीआई जांच की मांग की है। और ये जांच इसलिए भी उचित है क्योंकि आप देखिए एक पैटर्न बना चला आ रहा है। 115 BHARTIYA JANTA PARTY के कार्यकर्ताओं को क्रूरता के साथ उनकी हत्या की गई है। आपको याद होगा किस प्रकार से त्रिलोचन महतो को मार करके, एक नाबालिग बच्चे को मार करके उसके शरीर पर लिख भी दिया था कि तुम अगर भाजपा के कार्यकर्ता होगे तो तुम्हारा यही नियति और यही हश्र होगा। तो इस प्रकार एक पैटर्न बना है। दूसरी बात है, मृतक ने वीडियो बनाकर यह कहा भी था, और मृतक जिसके निकट arjun singh जी जो हमारे एमपी हैं, मृतक खुद एक काउंसलर है, दोनों ने, एमपी ने भी और काउंसलर ने इससे पहले कहा था कि इसके जान को खतरा है, मेरे जान को खतरा है, यह भी मनीष जी ने कहा था, और कहा था कि पुलिस मुझे मारने के लिए एक षड्यंत्र रच रही है। जब ऐसा विषय होता है, इतना गंभीर विषय है और पुलिस स्टेशन के सामने मारा गया है, तो क्या सीबीआई की जांच नहीं होनी चाहिए?
सर, इसी से एक जुड़ा सवाल जो आपने भी कहा कि राजस्थान में रेप के मामले आए और छत्तीसगढ़ में छोटा रेप बताया गया, तो जो पॉलिटिकल टूरिज्म की आप बात कर रहे हैं, तो आपको लगता है कि इस तरह के जब मामले आते हैं तो राजनीतिक दलों को उस जगह पे नहीं जाना चाहिए, प्रशासन को अपना काम करने देना चाहिए। क्या आप ये कहना चाहते हैं कि इस तरह के मामले में राजनीतिक दलों को उस जगह पर जाकर मुलाकात, लोगों से मुलाकात नहीं करनी चाहिए?
देखिए, भारत एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, एक लोकतांत्रिक देश है। विपक्ष का कर्तव्य है कि जहां भी उनको लगे कि कुछ भी अन्याय हुआ है, अगर उनको लगे भी तो वो अपनी आवाज को बुलंद कर सकते हैं। किंतु देश के अंदर वैमनस्यता फैलाना, जातियों के बीच वैमनस्यता फैलाना, लड़ाई करके दंगे करवाने की कोशिश करना, यह सब हमने सीएए के समय दिल्ली में देखा है। धर्मों के बीच जिस प्रकार से लड़ाई करवाई गई, पचास लोगों से अधिक की मृत्यु हुई है, क्या यह विपक्ष का कर्तव्य है? क्या यह विपक्ष का दायित्व है? बिल्कुल नहीं। आप बिल्कुल आवाज उठाइए, किंतु दंगे भड़काना, झूठ बोलना यह उचित नहीं है।
Sir, JDU is saying that RJD and its allies are doing nautanki and politics over what has happened in Hathras. Do you think this is going to have any impact on the Bihar elections?
See, as far as Bihar election is concerned, election is a separate issue, but to raise the voice for anyone who has been denied of his or her rights is the duty of every political party and social organization. And in today's press conference, keeping aside elections and what other leaders have said, our simple question is to one of the leading parties in Bihar, the RJD, and the two top leaders of RJD, Tejashwi and Tej Pratap, that one of your own leaders is dead. He was Dalit. He was removed by your party. He had, through a video before his death, said that my life is in danger. That extortion, um, in fact, the RJD and Tejashwi and Tej Pratap were extorting money from me. They were demanding money from me. The wife of the slain leader has also accused the same. An FIR has been lodged against Tejashwi and Tej Pratap. Don't, don't you feel that, in fact, Tejashwi and Tej Pratap should both come out and RJD should issue a statement? This is the least they can do if they talk about Dalit rights.